Hello everyone, this is your Math Spirit, today we will start exercise 8.9, okay हमारा chapter चल रहा था, multiples and factors, उसी को ही हम continue कर रहे हैं, question number 1 is find the greatest number, greatest number means, at the highest common factor, find the greatest number that exactly divides 289 and 391, हमें greatest number find out करना है, जो exactly divide करें 289 और 391 को, ठीक है, 289 और 391, ठीक है, अब हमें divide करना है, 289 जो टेबल है, जो हमें number दिया है, वो divide कर रहा है, मतलब 289 के टेबल पर 391 possible नहीं है, नहीं आ सकता, हम इसको 1 से ही divide करेंगे, 289 बंजा 289, ठीक है, आपको subtract करना है, 391 में से 289, 1 में से 9 माइनस नहीं हो सकता, बोरो ले लो, 11 में से 9 माइनस होगा तो क्या आएगा, 2, क्या रहा है, यहां पर 8, 8 में से 8 माइनस करोगे तो क्या answer आएगा, 0, 3 में से 2 माइनस 1, ओके, जो हमारा HCF होता है, उसमें हमारी यह वाली division चलती है, अब 289 क्या बन जाएगा, dividend, ठीक है, divisor क्या रहेगा, 102, 102, 2 जा 204, तो कि 289 है, it is greater than 204, 9 में से 4 माइनस करो, 5, 8 में से 0 माइनस करो, 8, 2 में से 2 माइनस करो, 0, ठीक है, यह आया, 85, अभी यहाँ पर आएगा, 102, ठीक है, अभी यह बन जाएगा, हमारा dividend, ठीक है, 85 बन जा 85, 2 में से 5 माइनस हो सकते हैं, नहीं, बोरो लेलो, 12 में से 5 माइनस करो, 7, यहां हुआ, 9, 9 में से 8 माइनस करो, 1, अभी 85 यहां है, 17, 5, 0, 85, आंसर इस 17, हमारा रिक्वाइड, HCF है, 17, नाउ, नेक्स कोशन इस, फाइंड दा ग्रेटेज नंबर, देट कें डिवाइड, 342, 450, और 540, लिविग नो रिमेंडर, इसमें हमें कोई भी रिमेंडर गिवन नहीं है, इस केस में हमें क्या करना है, डारेक्ट डिवाइड करना है, सबसे पहले, 540 डिवाइड हुगा, 450 से, 450 बनजा, 450, 540 में से, 450 माइनस करो, का अंसर इस 90, अब 90 से आपको डिवाइड करना है, 342 को, 93 से 270, 342 में से 270 माइनस करो, आंसर इस 72, अभी क्या आगया, 90, 72 बनसा 72, 90 में से 72 माइनस करो, 18, और यह आगया, 72, 18, 4 जा 72, यह डिविजन होती है, हमारी HCFली डिविजन, आंसर इस 18, ठीक है, नाओ, कोशन नमबर थर्ड, इस फाइंड ग्रेटेस नमबर देट कें डिवाइड, 645, 790, एस तो लीव रिमेंडर इन 7, इन इच केस, इच केस में 7 रिमेंडर, मतलब दोनों केसे में 7, क्या हो हमारा रिमेंडर, हम क्या करेंगे, Since the given number divides 645 and 790, leaving remainder 7, the number must exactly divide, 645 में से भी 7 minus करो, 790 में से भी क्या minus करो, 7, क्योंकि each case, मतलब हर एक case के लिए आपको यही remainder given है, 645 में से 7 minus करोगे 638, 790 में से 7 minus करोगे 783, अब आपको divide करना है, 783 को किस से करना है, 638 से, 638 बंजर, 638, 783 में से 638 minus करो, answer is 145, अब हमारा यह वला divisor क्या बन जाएगा, dividend, ठीक है, 145 forza, आपको table count करकर देखना है, कहां तक आप इसके near about को होच सकते हैं, या तो यही same number आना चाहिए, या आप कहां तक इसके near को होच सकते हैं, 145 forza, 580, 638 में से 580 minus करो, answer is 58, अब क्या आया यहाँ पे, 145, 58 toza, 116, 145 में से 116 minus करो, answer is 29, अब यह dividend, जो यह हमारा divisor है, यह क्या बन जाएगा हमारा dividend, 29 toza, 58, आपको यह number को वहां तक multiply करना, या तो आप यही same number लेयाओ, या इस number तक के near about पोच पाओ, तो हमारा greatest number, required number है 29, find a greatest number that can divide 77 and 121, living remainder 8, living remainder 8 and 6 respectively, मतलब उसने दोनों cases के लिए अलग-लग remainder दिये हैं, दोनों cases के लिए अलग-लग remainder जेता आपको क्या करना है, when we divide 77 by that number, the remainder is 8, ठीक है, first one के लिए 8 दिये, 77 में से 8 minus करो 69, when we divide 121 by that number, जब हम 121 में से number को minus करते है 6 को, तो answer के आएगा 115, तो हमारा required number क्या होगा, 115 से हम divide करेंगे 69 को, 69 में से 69 minus करो तो answer आएगा 46, तो यहाँ पर क्या है 69, 46 में से 46 minus करोगा 23, और यह हमारा divisor क्या बन जाएगा, dividend 46, 23 तूजा 46, ठीक है, answer is हमारा क्या होगा 23, जहाँ हमें each case के लिए दे रखा हो, same, तो दोनों में से same number minus होगा, लेकिन यहाँ हमें 77 के लिए 8 remainder दिया वा, तब 121 के लिए 6, तो 77 में से हमने 8 minus किया, 121 में से 6 minus किया, after that हमने क्या किया, actually find out किया, 23 is required greatest number, अगर आपको कोई भी doubt, query रहते हैं, then ask me, thank you, have a nice day,